हिंदुस्तान एक जमूरी मुलक है और सब को अपने मज़ब के साथ जिंदगी गुजारने की जो है यहाँ पर अतौर्टी है हर इंसान जो है अपने मज़ब की तरह जिंदगी गुजार सकता है तो दो रोज पहले राज ठाकरे साहब ने जो बयान दिया मदरसों के तालूग से और मज़िद के लौड स्पिकर के तालूग से तो अजान जो है वो कई सालों से होती आ रही है और इंशाल्ला होती आएगी और राज ठाकरे साहब का पूरा पूरा पॉलिटिकल वेग्गराउंड का जो रेशो है वो जीरो हो चुक है तो वो इस तरीके की सरंगेज कलाम बाजी करकर और उसके बाद हिंदू-मुस्लिम के अंदर लडाई लगा कर वो यह सोच रहे होंगे कि उनकी पाल्टी को बहुत जादा शोहरत, मक्बूलियत और ताकत आसिल होंगी तो मालेग और डिवलप्मेंट फरन कहती है कि ऐसा कुछ भी नहीं होगा क्यूंकि मारास् ठाकरे साब ने महेंगाई पर बयान देना चाहिए, उसके बाद रोजगारी पर बयान देना चाहिए, उसके बाद मैंने यहां तक सुना कि उनके बाद बिल्यू प्रिंट है डिवलप्मेंट की, तो उनको डिवलप्मेंट पर बयान बाजी करना चाहिए, ना के ऐसी बयान बाजी जिससे हिंदू-मुस्लिम के अंदर लडाई हूँ क्योंकि आज भी मेरे कई दोस्तों गेर मज़ब के मानने वाले हैं जब भी अजान होती है वो इसको गौर से सुनते हैं और उन्होंने ये बात मुझसे कहीं भी है कि अजान होती है तो हम लोगों को सुकुन मिलता है तो कहीं न कहीं मैं यही कहूंगा कि मैं महाराष्ट गौर्मेंट से यह मतालबा करता हूँ और हमारे सियम उधे ठाकने सहाब से भी यह कहना चाहूंगा कि ऐसे लीडरान जो इस तरीके के हिंदू-मुस्लिम के अंदर जो है बड़ता हूं बयान करकर एक दूसरे के अंदर झाल के जयाते हैं उसके बाद जो सहीरल की में निंट तो इसा मैं राट चाहँंगेॉब बात करूंगा कि ऐसी बात कीजिए जो यहां के नागरिफ को इस बात बात हजम भी हो जाए ना कैसी बेवकुफी वाली बात कीजिए जिससे जो है लोग सुनकर जो है मजाक उड़ाए तो इस तरह के बात ना की जाए तो और हाउसिंग मिनिस्टर जेतिंग अवाल सहाब ने जो बात कहीं है कि मदरसे के अंदर जो है चौबीस गंटे के अंदर पोलिस दिपार पोलिस के लोग कभी भी जा कर वहां पर एक अस्तूरा नहीं डोल सकते तो यह बात सही है इस बात कहने पर मैं जो है जेतिंग रवाब सहाब की जो है सराना करता हूं और ऐसे और भी उन्हां कर नहीं सुन्हों की ताल्यूद्थ जो राज्ठाकर्शू साप में जो बयानबाजी की है उनुन पर भी उन्हों ने बहुत अच्छा बोला माश्यक अलला हमारे ऑमेले सॉटेभू बहुत अच्छा है रहाए हो सायब गश्याBob कि wszystkim समाज्वें आया ऑसे un companion की अन् उनके इंदर है लेकिन जोगिंग ट्रेक मामले में क्यों नहीं बोल पाए मुझे यह समझ में नहीं आदे